Hello friends, welcome to Vidyakulam online classes. Division यानी भाग के एक नए तरीके को आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जो Division होता है इसको हम लोग इस तरह से लिखा करते हैं। जैसे ये जो होता है ना, जिसमें भाग दिया जाता है, इसे मैंने पहले ही बता रखा है, जिसमें भाग दिया जाता है उसको हम लोग बोलते हैं भाज्य, और जिससे भाग देते हैं उसे हम लोग बोलते हैं भाजक, ठीक है। और ये divide का साइन होता है। तो इसको हम लोग दो तरह से कर सकते हैं। पहला तो तरीका ये होता है जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है, जिसमें आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने इस तरह का डिक्टो question बता रखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप लोग उसको जा करके देख सकते हैं, जिसमें बड़ी संख्या का भाग कैसे किया जाता है ये मैंने बताया है। लेकिन इसी question को, यानी इस question को हम लोग इस तरह भी कर सकते हैं, काट के, यानी छोटा करके कैसे कर सकते हैं, ये आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, जैसे सिंपल सा ये question है तो इस तरह से मैंने करना बता ही रखा है, फिर भी मैं यहाँ पर एक जल्दी से क्विक रिवीजन करवा देता हूँ। मैंने क्या बताया था, मैंने ये बोला था कि स्टेप हमेशा ये होता है कि भाग को इधर से स्टार्ट करते हैं, इधर से इधर की ओर चलते हुए। तो इतना बड़ा पहाड़ा तो आपको आता नहीं है, आपको आता किसका है, केवल चार का पहाड़ा, ठीक है। तो यहाँ से पहला अंक पकड़िए, यहाँ से पहला अंक पकड़िए, तो क्या चार का भाग आप दो में दे पाएंगे? नहीं दे पाएंगे। तो फिर क्या करेंगे, एक और अंक आगे बढ़ा लेंगे, चार का भाग तेईस में दे लेंगे ना, ठीक है। तो यहाँ से आपने कितने अंक को गायब किया, दो अंक को छुपा लिया। तो आगे के देखिए चार तो तेईस को भाग कर देगा, लेकिन ये जो दो अंक आपने आगे के छुपाए हैं ना, तो यहाँ से आगे के भी आप दो अंक छुपा लीजिए, यानी पूरा भाग हम लोग इतने में देंगे, पूरा 425 का। तो दो अंक यहाँ के छुपाए, दो अंक यहाँ के छुपाए, कितनी बार गया, चार का पहाड़ा पढ़िए, तेईस से ज़्यादा ना जाए तो चार पंचे बीस, पाँच बार जाता है तो पाँच बार ले गए। पाँच का गुणा सीधा इसमें कर देंगे तो पचम पच्चीस, पाँच दूनी दस दो बारह, पाँच चौको बीस और इक्कीस। देखिए यहाँ पर मैं थोड़ा सा जल्दी करूँगा क्योंकि मुझे ये बताना है, ठीक है। अब यहाँ तीन में पाँच जाएगा नहीं, तेरह में पाँच जाएगा आठ बचेगा, नौ में दो जाएगा सात बचेगा, और दो में एक जाएगा एक बचेगा, और दो में दो जाएगा कुछ नहीं बचेगा। अगली बारी आती है पाँच की, क्योंकि आगे बढ़ते हैं। अगली बारी पाँच की आई, पाँच को हमने यहाँ उतारा, फिर वही काम, दो अंक यहाँ के छुपाए, दो अंक यहाँ के छुपाए, चार का पहाड़ा पढ़िए, सत्रह से ज़्यादा ना जाए, चार चौको सोलह, चार बार गया ना, तो चार बार गया, चार यहाँ लिखा, चार का सीधे मल्टीप्लिकेशन किया, चार पंचे बीस, हासिल दो, चार दूनी आठ दो दस, और चार चौको सोलह और एक सत्रह। सिंपल सा इसको हम लोग घटा लेते हैं। पाँच में जीरो जाएगा पाँच बचेगा, आठ में जीरो जाएगा आठ बचेगा, सात में सात जाएगा कुछ नहीं, एक में एक जाएगा कुछ नहीं। आगे बढ़ते हैं, आगे हमको मिला जीरो, जीरो से कहा भाई आप भी नीचे आइए, नीचे बुलाया, और इसके बाद हमने इधर के दो अंक छुपाए, इधर के दो अंक छुपाए, चार का पहाड़ा पढ़िए, आठ से ज़्यादा ना जाए, दो बार गया एग्जैक्ट। तो मैंने कहा था आप लोग चेक कर लिया करिए, हालांकि यहाँ पर ये जा रहा है क्योंकि मैंने पहले ये बता रखा है। तो दो पंचे दस, दो दूनी चार एक पाँच, और दो चौको आठ, तो यहाँ से ही घटाएंगे कुछ नहीं बचेगा। तो एक तरीका तो ये है कि यहाँ पर जो हमारा भागफल आया वो क्या आ गया, पाँच आ गया, ठीक है। दूसरा तरीका आज हम लोग यहाँ पर सीखने वाले हैं, ये जो काट के किया जाता है, यानी जिस संख्या में भाग देना है उसको हम लोग ऊपर लिखते हैं, फिर ऐसे एक जो भिन्न हम लोग बनाते थे ना अंश बटे हर, बिल्कुल वैसा बना लेंगे, और जिससे भाग दिया जाता है उसको नीचे लिखते हैं। अब हमें काटना है, काटते कैसे हैं पहले तो आप ये समझ लीजिए। इसके पहले आप लोग एक पाँच के नियम समझिए काटने का। कोई संख्या पाँच से कब कटती है? पाँच से कटने का नियम है कि जब किसी संख्या के इकाई का अंक, इकाई का अंक समझते हैं, इकाई का अंक होता है दाएं हाथ से पहला अंक। जैसे ये संख्या लिखी है ना, तो जो ये पहला अंक है, दाएं हाथ से ये जो पहला अंक है, ये कहलाता है आपका इकाई का अंक। तो जब किसी संख्या के इकाई का अंक जीरो हो, यानी यहाँ पर या तो जीरो आ जाए या फिर या पाँच हो, या फिर क्या आ जाए, पाँच आ जाए, तो फिर वह संख्या पूरी की पूरी पाँच से कट जाएगी। कटने का मतलब पूरी की पूरी पाँच से विभाजित हो जाएगी, यानी पूरा भाग पाँच से चला जाएगा, ठीक है। अच्छा, तो ये नियम है, क्या नियम है कि संख्या के इकाई में अगर जीरो हो या फिर पाँच आ जाए तो आपको पूरी संख्या को भाग नहीं लगाना है पाँच से, तुरंत समझ लेना है कि ये पूरी की पूरी पाँच से कटने वाली है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जैसे ये है दो सौ पैंतालीस, क्या मैं पूछूं कि यह बताइए कि आप पाँच से पूरी पूरी कट जाएगी, तो आप पूरा भाग लगा के मत देखिए, आप ये देखिए कि हाँ इकाई में जीरो या पाँच है तो इकाई में हमने देखा पाँच है, अगर पाँच है तो पूरी संख्या पाँच से कट जाएगी। यहाँ पर बताइए क्या ये पाँच से कट जाएगी, तो आपने कहा इसके इकाई का अंक पाँच है और हमने पढ़ा है कि इकाई में अगर जीरो हो या पाँच हो तो पूरी संख्या पाँच से कट जाएगी, मतलब ये पाँच से कट जाएगी। ये बताइए पाँच से कट जाएगी, तो आपने कहा इकाई में इसके सर जीरो है, बिल्कुल ये पाँच से कट जाएगी, तो पूरी की पूरी ये पाँच से कट जाएगी। मैंने आपसे पूछा अच्छा बताइए चार सौ सत्तासी पाँच से कट जाएगी, तो आपने कहा इकाई में इसके सात है, लेकिन हमने पढ़ा है इकाई में जीरो हो या फिर पाँच हो तभी कटती है पाँच से, इसका मतलब ये संख्या पाँच से नहीं कटेगी। मैंने आपसे पूछा अच्छा बताइए नौ सौ चौरासी पाँच से कट जाएगी, आपने कहा इकाई में तो चार है, जीरो पाँच तो है ही नहीं, इसका मतलब ये पाँच से नहीं कटेगी। ये बात समझ में आ गई, पाँच से कटने का नियम आप लोगों को समझ में आ गया। अब बढ़ते हैं अपने प्रश्न की तरफ। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर क्या होता है, काटने का नियम ये होता है कि जिस अंक से आप नीचे को काटोगे उसी अंक से आप ऊपर वाली संख्या को भी काटोगे। यानी अगर इसको आप दो से काटोगे तो इसको भी दो से काटोगे, इसको तीन से काटोगे तो इसको भी तीन से काटोगे, इसको चार से काटोगे तो इसको भी चार से काटोगे, ठीक है। यानी जिस संख्या से आप नीचे वाली संख्या को काटोगे उसी संख्या से आपको ऊपर वाली संख्या को भी काटना है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इकाई में पाँच लिखा है, इसका मतलब ये संख्या किससे कटेगी, अभी हमने नियम पढ़ा, किससे कटेगी, पाँच से कटेगी, ठीक है। तो ये पूरी संख्या पाँच से कट जाएगी।
ऊपर वाली भी फिर पाँच से कटनी चाहिए। तो देखिए इकाई में कितना है, जीरो है। अभी हमने पढ़ा जीरो हो या पाँच हो तो किससे कट जाएगी, पाँच से। तो हमको एक चीज़ समझ में आ गई कि पाँच से ये भी कटेगी, पाँच से ये भी कटेगी, तो हम लोग इसको किससे काट लेंगे, पाँच से। पाँच से काटिए सीधे सीधे, देखिए पनु अठी चालीस। काटने का मतलब समझते हैं, काटने का मतलब होता है सीधे आपको भाग लगाना है, और ये भाग आपको थोड़ा सा वर्बली लगाना सीखने होगा, छोटे छोटे भाग जो होते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये पढ़ा है कि पनु अठी चालीस, और ये आपको माइंड में थोड़ा सा सोचना है कि ये दो में जीरो जाएगा तो दो बचेगा, और फिर अगला पाँच उतारेंगे तो पचम कितना हो जाएगा, पच्चीस। तो इस तरह से यहाँ पर ये भागफल लिखते हैं हम यहाँ पर पिचासी, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा माइंड में करना आना चाहिए। आगे जैसे जैसे आप बढ़ेंगे थोड़ा बहुत कैलकुलेशन आपके माइंड में चलना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए हम इसे पाँच से काटेंगे तो पाँच से काटेंगे तो देखिए पाँच छः को बीस हो जाएगा, फिर तीन बचेगा, फिर जीरो उतारेंगे तो पाँच छः का तीस आएगा, ठीक है, और फिर तीन उतारेंगे। और मैंने भाग में बताया था जैसे ही ऊपर से नीचे उतारते हैं भाग नहीं जाता तो क्या करते हैं, भागफल में एक जीरो बढ़ाते हैं, इसलिए पहले यहाँ एक जीरो बढ़ाएंगे। फिर हम पाँच उतारेंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस हो जाएगा, और ये जीरो लिखा था तो ये जीरो। ये सब माइंड में कैलकुलेशन चल रहा है। इसके बाद पिचासी देखिए, क्या ये फिर पाँच से कटेगा? जब तक कटता जाए आप काटते जाइए। क्या ये पाँच से कटेगा? तो इकाई में देखिए पाँच है, बिल्कुल पाँच से कटेगा। ये क्या पाँच से कटेगा? तो जीरो है इकाई में, बिल्कुल पाँच से कटेगा। तो अगर दोनों संख्या किसी अंक से काट रही है तो उससे काट लीजिए। तो पाँच से ही कट रहा है, पाँच एक कम पाँच, तीन बचेगा ना, पाँच उतारेंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस। ये क्या पाँच से कटेगा? बिल्कुल कटेगा। कितनी बार? पाँच नवा पैंतालीस, ठीक है, एक बचेगा, फिर जीरो उतारेंगे तो पाँच दूनी दस हो गया। फिर क्या होगा, सात उतारेंगे तो पाँच एक कम पाँच और दो बचेगा, फिर जीरो उतारेंगे तो पाँच चौको कितना होगा, बीस हो जाएगा। इसके बाद अब देखिए यहाँ पर, यहाँ नीचे आ गया सत्रह और ऊपर बचा कितना, बानवे चौदह। तो अब आपका ये जो भाग इतना बड़ा वाला था तीन अंक का, ये अब इतना सा भाग रह गया है। अब आपको इसको सीधे से बस आपको भाग लगा लेना है। सीधे से भाग कैसे लगाएंगे, सत्रह का भाग आपको बानवे चौदह में दे लेना है, ठीक है। दो अंक का आपका बचा है सत्रह का पहाड़ा। क्यों? क्योंकि स्कूल में जो टीचर्स आपको हमेशा सिखाते थे ना कि बेटा बीस तक पहाड़ा याद कर लो, वो इसी दिन के लिए सिखाते थे कि एटलीस्ट आपको अगर उन्नीस तक का पहाड़ा याद है ना तो आप किसी भी क्वेश्चन को कर सकते हो, चाहे वो कितना ही बड़ा क्यों ना हो। इसलिए आप लोगों को उन्नीस तक तो पहाड़ा बिल्कुल याद होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर अब देखिए, यहाँ पर सीधे से कर लेंगे, सत्रह का पहाड़ा पढ़िए, बानवे से ज़्यादा ना जाए तो आपको पता है सत्रह पच्चीस कितना होता है, पिचासी। घटा लेंगे तो कितना आ जाएगा, दो में पाँच जाएगा नहीं, हासिल लेंगे बारह में पाँच जाएगा सात बचेगा, यहाँ आठ बचेगा, आठ में आठ जाएगा कुछ नहीं बचेगा। अगली बारी किसकी आई, एक की आई, हमने एक को नीचे उतार लिया। अब सत्रह का पहाड़ा पढ़िए, इकहत्तर से ज़्यादा ना जाए, कितनी बार जाएगा, सत्रह चौको अड़सठ होता है, क्योंकि पाँच बार में तो ज़्यादा हो जाता है, तो सत्रह चौको कितना हो गया, अड़सठ। फिर क्या करेंगे, घटा लेंगे, तो एक में आठ घटेगा नहीं, हासिल लेंगे, ग्यारह में आठ जाएगा कितना बचेगा, तीन बचेगा। फिर यहाँ छः बचा, छः में छः जाएगा कुछ नहीं बचेगा। अगली बारी किसकी आई, अगली बारी आई चार की, चार को नीचे उतार लेंगे।
फिर सत्रह का पहाड़ा पढ़िए, चौंतीस आ जाए तो सत्रह दूनी कितना होता है, चौंतीस होता है। और सिंपल सा आपका इस तरह से आंसर कितना आ गया, पाँच सौ बयालीस। और यही चीज़ यहाँ भी आ रही थी, यही चीज़ यहाँ। तो इसको हमने किया काट करके और इसको हमने डायरेक्ट भाग लगाया। तो ये जो डिवीजन का प्रश्न होता है ना, इसको हम लोग दो तरह से कर सकते हैं। अगर बड़ी संख्या का भाग है तो दो तरह से कर सकते हैं, एक तो ये सीधे डिवीजन लगा के basicdivison, और एक हम लोग ये इस तरह से भिन्न बना करके काट करके। तो उम्मीद करता हूँ आज जिस उद्देश्य से मैंने ये वीडियो बनाया था वो कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए और कॉन्सेप्ट को लेकर के। Okay, thanks for watching guys.